हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों मैं आर्शम और स्वागत करता हूं आपको एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बेसिकली हम बात करने वाले हैं class 12 हिंदी के बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये हिंदी का। यदि आप ये हिंदी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में आपका दोस्तों मैं गारंटी के साथ करता हूँ बारह नंबर आपका बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल पक्का हो जाएगा, यदि आप ये पूरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हर साल बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, class 12 हिंदी से रिलेटेड है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको आगे पता चल जाएगा कि क्यों महत्वपूर्ण है। तो वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो जो फर्स्ट पे है दोस्तों हमारा क्वेश्चन देख सकते हैं, रामधारी सिंह दिनकर जी का जो रचना है दोस्तों, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है कौन सा है ये आपको बताना है। और बोर्ड एग्जाम में सेम आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछ लिया जाएगा कि रामधारी सिंह दिनकर का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, या इसी प्रकार से भी पूछ लिया जा सकता है कि रेणुका किसकी रचना है, तो वो है दोस्तों आपकी रामधारी सिंह दिनकर जी की, यानी रश्मिरथी और रेणुका जो है दोस्तों वो रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना लेकर आए हैं जो कि बोर्ड एग्जाम में आपका बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं और बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार से पूछे जा चुके हैं वो भी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो देखिए, और उसके बाद में जो दूसरा है कबीरदास। कबीरदास की जो सबसे महत्वपूर्ण रचना है वो है बीजक और साखी। और इस प्रकार से भी दोस्तों पूछ लिया जा सकता है कि बीजक किसकी रचना है या बीजक के जो कवि हैं दोस्तों या रचना के कवि हैं कौन है, तो वो कबीरदास ही। बीजक और साखी, साखी शब्द रमैनी ये दोस्तों उन्हीं प्रकार का है, यानी ये इनका दोस्तों कबीरदास का जो जीवन परिचय है, जीवन परिचय भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, तो हाई स्कूल में ये पूछा जाता है। तीसरा है दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की जो महत्वपूर्ण रचना है भारत वीणा। क्या है दोस्तों? भारत वीणा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को लाइक नहीं करना तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यदि बोर्ड एग्जाम में आ गया इस प्रकार से दोस्तों महत्वपूर्ण कवि और उनके लेखक का नाम दोस्तों हम इस वीडियो में जान रहे हैं। क्या है? महत्वपूर्ण कवि और उनके लेखक का नाम, यानी महत्वपूर्ण कवि कौन है हम कवि का नाम भी बताएंगे, और जो उनकी महत्वपूर्ण रचनाएं, यानी रचनाएं तो कई सारी हैं लेकिन जो बोर्ड एग्जाम में पूछी जा रही हैं, कौन कौन सी बोर्ड एग्जाम में पूछी जा रही हैं रचनाएँ, उसी को हम डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद में जो चौथा है महादेवी वर्मा जी का। महादेवी जी वर्मा जी का जो क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं दोस्तों, वो चाहे साहित्यिक के स्टूडेंट या सामान्य के, बोर्ड एग्जाम में महादेवी वर्मा का जीवन परिचय हंड्रेड परसेंट पूछा जा रहा है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर आप वहां पर रामधारी महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय देख सकते हैं दोस्तों। नहीं तो आप सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर shivam study knowledge लगाने के तत्पश्चात महादेवी वर्मा का जीवन परिचय। तो महादेवी वर्मा का जो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है दीप शिखा और सांध्य गीत। क्या है? सांध्य गीत और दीप शिखा महादेवी वर्मा जी की मुख्य रचनाएं हैं। पांचवा है जगन्नाथ रत्नाकर दास। जगन्नाथ दास रत्नाकर जी का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है दोस्तों वो है गंगा अवतरण। गंगा अवतरण सिंगार लहरी। क्या है? गंगा अवतरण और सिंगार लहरी।
देखिए दोस्तों मैंने बहुत ही प्यार से लिखा हुआ है, देख सकते हैं दोस्तों। आपको राइटिंग में बोर्ड एग्जाम में तो अहम सबसे वो रहता है दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट यही गलती कर लेते हैं, आपको राइटिंग में लिखना है। उसके बाद में जो छठवां है जयशंकर प्रसाद, क्या है? जयशंकर प्रसाद जी का दोस्तों चित्राधार और प्रेम पथिक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वो रचना है दोस्तों। और उपन्यास तो कई सारे कामायनी हो गई दोस्तों, और सभी जो उपन्यास है, लेकिन जो हम रचनाएं के बारे में बेसिकली इसमें बात कर रहे हैं। उसके बाद में जो छठा नंबर है दोस्तों, छठवां नंबर सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य आज्ञेय। बोर्ड एग्जाम में सेम इसी प्रकार से भी पूछ लिया जाता है दोस्तों कि आंगन के पार के रचनाकार कौन है, या आज्ञेय जी की किन्हीं एक rachanaye का उल्लेख कीजिए, जो कि बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों जो इनका पूरा नाम होता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य आज्ञेय, इनके जो इम्पोर्टेंट वो है दोस्तों वो है आंगन के पार द्वार। उसके बाद में जो सातवां है मैथिली शरण गुप्त जी का जो सबसे महत्वपूर्ण रचना है साकेत और विष्णु प्रिया। आपको पता ही होगा साकेत काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आठवें पे हैं दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत जी, इनका भी बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार वो पूछा जा चुका है जो रचना है दोस्तों, तो वो है लोकायतन और युगवाणी। जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों मैं वही बता रहा हूँ, याद रखिएगा। वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी हेल्प हो सके। उसके बाद में नाइन्थ नंबर है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध। देख सकते हैं दोस्तों अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध का दोस्तों जो है रस और कलश वैदेही, ये दो इंपॉर्टेंट वो है, याद रखिएगा। बोर्ड एग्जाम में आपका किसी प्रकार से भी पूछ सकता है कि रचना कौन है या अयोध्या सिंह उपाध्याय के किन्हीं एक रचना का नाम लिखिए, ये बोर्ड एग्जाम में आपका पूछ सकता है। दसवें पर है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। क्या है दोस्तों? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, तो इनकी जो है गीतिका है अनामिका है। क्या है दोस्तों? गीतिका और अनामिका ये दो हैं दोस्तों, क्या याद रखिएगा, दो रचनाएं हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की जो कि महत्वपूर्ण है। और ग्यारह नंबर पे है भवानी प्रसाद मिश्र जी की कौन सी है दोस्तों? बुनी हुई रोस यानी बुनी हुई रस्सी। और उसके बाद में दूसरा है त्रिकाल संध्या। क्या है? त्रिकाल संध्या और बुनी हुई रस्सी। उसके बाद में जो बारहवें नंबर पर है हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन जी का जो है दोस्तों रचना मधुकलश और अकुल अंतर, ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनी है हरिवंश राय बच्चन जी का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हमने कवि और लेखक का rachanaye लेकर आए हैं जो कि बोर्ड एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप ये पूरा देख लिए वीडियो तो आपको बारह नंबर बोर्ड एग्जाम में दोस्तों मैं कंफर्म मैं गारंटी लेता हूं कि बारह नंबर आपको बोर्ड एग्जाम में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो I hope ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया है। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस या चौबीस जो भी बोर्ड एग्जाम देना चाहते हैं दोस्तों, दो हज़ार तेईस का बोर्ड एग्जाम यदि आप देखना चाहते हो तो ये बोर्ड एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ऐसे इंपॉर्टेंट हम वीडियो लाते रहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और तैयारी करते रहिए।